नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ केवल तीन चीज़ों से बनने वाली बहुत ही बढ़िया mithai की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको आप 10 मिनट में ही बनाकर तैयार कर लेंगे और खाने में तो बेहद टेस्टी है, जैसे हलवाई के हाथ की mithai लेकर आते हैं उसी तरह की। और इस mithai की खास बात यह है कि एक तो ये कम सामग्री से बनती है और दूसरा अगर आप एक बार बनाकर रख लें तो सप्ताह भर तक इसको खा सकते हो। तो चलिए mithai बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें आपको लगने वाली सामग्री दिखा देती हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक कप ले लिया है, जो मेजरिंग कप होता है वो, और इसी से मैंने पूरा मेजरमेंट किया है। आप मेजरमेंट एकदम परफेक्ट लेना तो आपकी barfi भी एकदम ही शानदार बनेगी। तो यहाँ पे हमने एक कप फुल क्रीम दूध ले लिया है। दूध हमें थोड़ा सा और लग सकता है। साथ में एक कप हमने सेम कप से भरकर शक्कर ली है और यहाँ पे हमने तीन कप नारियल का बुरादा लिया है, सेम कप से तीन कप माप कर। अच्छा, एक बात और यहाँ पे आपको मैं बता देती हूँ, जो हमने नारियल का बुरादा लिया है यानी डेसिकेटेड नारियल, ये बारीक वाला है। ये दो तरह का आता है, एक थोड़ा सा मोटा आता है और एक बारीक वाला आता है। तो ये mithai बनाने के लिए जो बारीक आता है वो बेस्ट रहता है। अब अगले स्टेप में हमने गैस के ऊपर एक पैन रख लिया है और गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑन करके और पैन के अंदर हम डाल लेंगे यहाँ पे दो से तीन छोटे चम्मच घी। अगर आप इसमें घी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं है, आप जो नारियल का बुरादा है इसको सूखा ही सेक कर ले लें। हम इसको थोड़ा सा घी के साथ में सेकेंगे तो इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर आप घी पसंद नहीं करते हैं तो इसको डालकर आप सूखा ही चलाकर इस तरीके से सेक लें। अब इसको चलाते रहेंगे। इसको बिल्कुल हल्का सा एक से दो मिनट के लिए ही हमें सेकना होता है, डिपेंड करता है आपकी गैस की फ्लेम और पैन के ऊपर। इसको हमें ज़्यादा नहीं सेकना है, सिर्फ एक से दो मिनट के लिए ही सेकना है। जैसे ही आपको लगे हल्का सा ब्राउन नज़र आने लगा है तो आप इसके अंदर दूध डाल दें। जो हमने दूध लिया था एक कप भरकर, इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कभी-कभी क्या होता है, ये नारियल के बुरादे पे भी डिपेंड करता है, आपको दूध कम लग सकता है इसके अंदर और कभी-कभी थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है। तो हम यहाँ पे आधा कप दूध और लेंगे और इसको इसके अंदर डाल देंगे। दूध हमें इतना डालना है यहाँ पे कि जो हमने नारियल का बुरादा लिया है ये बिल्कुल अच्छे से गीला हो जाए इस तरह का। बस आप ये देख लें कि इसके अंदर जो है दूध इतना ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा आप इसमें बिल्कुल ना डालें। आप चाहें तो थोड़ा-थोड़ा करके भी ऐड कर सकते हो। ज़्यादा दूध इसमें हो जाएगा तो उसको आपको ज़्यादा पकाना पड़ेगा और हो सकता है barfi जो है थोड़ी सी स्टिकी हो सकती है, इसलिए आप दूध को बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएँ और अच्छे से मिक्स करते जाएँ। अभी इसको हमने थोड़ी सी देर पका लिया है, यानी एक आध मिनट के लिए। और अब बारी है इसमें मीठा डालने की। तो यहाँ पे हमने एक कप जो शक्कर ली थी वो इसके अंदर पूरी ऐड कर लेंगे। और आप चाहें तो इस समय गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, बाकी आपको मीडियम फ्लेम पे ही ये बनाकर तैयार करनी है, तभी आपकी जो barfi है अच्छी बनेगी, नारियल चिपकेगा भी नहीं और स्वाद जो है बहुत ही बढ़िया आएगा इसका। अब चीनी डालने के बाद में ये मिश्रण जो है हल्का सा पतला हो जाता है, लिक्विड हो जाता है, तो आप उसको मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए पका लें, लेकिन ध्यान रहे आप इसको लगातार चलाते रहें।
यहाँ पे आपको कम से कम दो मिनट का टाइम लग जाएगा मीडियम फ्लेम पे। तो इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए आपको इस तरह का बना लेना है। ध्यान रहे यहाँ पे ज़्यादा भी नहीं पकाना है, कभी आप इसको पकाकर बिल्कुल एकदम ही कड़क कर ले, नहीं, बिल्कुल ही हल्का सा सॉफ्ट होना चाहिए, बस जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो कम हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे ना, ये बिल्कुल सॉफ्ट एंड नरम है, लेकिन इसके अंदर जो है मॉइस्चर अभी ज़्यादा नहीं बचा है। तो इसी तरह का चाहिए। पकते समय इसमें दूध जो है बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है, तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको सेट होने के लिए रखेंगे। तो उसके लिए मैंने एक ट्रे में हल्का सा घी लगाकर रख लिया था पहले से ही। अब इसके अंदर डाल लेंगे ये पूरा मिश्रण जो हमने तैयार किया है ये। तो यहाँ पे हम इसको दो कलर में बना रहे हैं, इसलिए आधा मिश्रण डालकर उसको अच्छे से फैला लेंगे। तो दोस्तों आपको देखकर ही पता लग रहा होगा ये बिल्कुल सॉफ्ट वाली barfi आपकी बिल्कुल जैसे आप बाज़ार से लेकर आते हैं ना उसी तरह की बनकर तैयार होगी। और इस mithai की खास बात ये होती है, खाने में तो टेस्टी होती है लेकिन ये बनाने में भी आसान भी होती है, कम सामग्री में बनती है और 10 मिनट का टाइम भी आपको नहीं लगता है इसको बनाने के लिए। तो मैंने बचे हुए मिश्रण में थोड़ा सा रेड कलर डाल लिया है। रेड कलर डालने के बाद में इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे एक सार कर लेना है आपको। आपको हल्का कलर चाहिए तो आप थोड़ा सा कम डालें और डार्क चाहिए तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल लें। आप इसे येलो कलर में भी बना सकते हो, ये दोनों तरह की मिलती है हमारे यहाँ, पीली और वाइट और रेड वाली। तो आप इस तरीके से आपको जो कलर पसंद है या आपके पास है उसमें आप बना सकते हैं इसको। ऊपर से हमने ये रेड वाली लेयर भी इसके अंदर डाल दी है और इसको अच्छे से एक सार कर लेंगे, इसके ऊपर अच्छे से फैला लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पे barfi अगर आप पतली बनाना चाहते हैं तो थोड़ी सी इसको फैला कर डालें, और अगर आपको मोटे-मोटे से पीस निकालने हैं तो आप इस तरीके से इसको इकट्ठा करके थोड़ा सा मोटा ही डाल लें। तो अब इसको हम सेट होने देंगे रूम टेम्परेचर पे कम से कम आधे घंटे के लिए। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हो आधे घंटे के लिए। अब आधे घंटे के बाद में मैंने इसको इस तरीके से कट कर लिया है। आप देख रहे होंगे कितनी सॉफ्ट बनी है और सच मानिए दोस्तों खाने में बेहद ही स्वादिष्ट बनती है। जब आप इस तरीके से घर में nariyal ki barfi तैयार करेंगे ना तो खाने वाला बता ही नहीं पाएगा कि ये आपने घर में बनाकर तैयार की है। खाने में टेस्टी भी होती है। और इसको आप किसी भी ढक्कन वाले डब्बे में भरकर रख लें या फिर जो mithai का डब्बा होता है ना उसमें भरकर रख लें फ्रिज के अंदर, तो आप सप्ताह भर तक खा सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना रेसिपी आपको कैसी लगी। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।